हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सलवार के साइड खीसा लगाने का तरीका देखेंगे। सलवार के बेल्ट में जो हम साइड पॉकेट अटैच करते हैं, वो किस तरह से अटैच करते हैं, वो आज की वीडियो में हम पूरा कटिंग और स्टिचिंग दोनों देखेंगे। पहले हम ये बेल्ट के अंदर थोड़ा सा जॉइंट है, पहले इसे अटैच कर लेंगे। चारों साइड पे हमें ये इसी तरह से अटैच करते हुए इसे दाब सिलाई लगानी है और बेल्ट के लेवल में इसे कटिंग कर लेना है। चारों साइड की हमारी ये जॉइंट लगाना हो गई है। अब इसे हम बेल्ट के लेवल में रखेंगे और इसी के लेवल में इसे कट कर लेंगे। इसी तरह से हमें दूसरा बेल्ट भी कटिंग करते हुए तैयार कर लेना है। हमारा बेल्ट दोनों त, दोनों तैयार हो गए हैं। एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और एक साइड से हमें आधे इंच पे सिलाई लगानी है। जिधर से हम आधे इंच की सिलाई लगाएंगे उधर से हमें डबल सिलाई लगानी है। डबल सिलाई लगा लेंगे। दूसरे साइड से हमें पौन इंच पे सिलाई लगानी है। यहाँ पे कपड़ा बराबर रखेंगे और पौन इंच पे सिलाई लगा लेंगे। पौन इंच पे सिलाई लगा, लगाने के बाद यहाँ पे हम नेफा पट्टी तैयार करेंगे। अब इसे ओपन करेंगे, दोनों कपड़ों को डिवाइड करेंगे और पाव इंच में फोल्ड करते हुए यहाँ पे स्टिच लगा लेंगे। इसी तरह से हम दूसरी साइड पे भी तैयार करेंगे। एक साइड की हमने पाव इंच पे सिलाई लगा ली है। अब दूसरे साइड का कपड़ा फोल्ड करेंगे पाव इंच पे और इसे भी हम कॉर्नर पे स्टिच करते हुए हमारी नेफा पट्टी को पूरी कंप्लीट तैयार कर लेंगे। ये हमारी नेफा पट्टी कंप्लीट तैयार हो गई है। हमारा बेल्ट पूरी तरह से गोल आकार में शेप बन गया है। अब इसे हम सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद जो नेफा पट्टी है उसे हमें सामने लेना है। ये देखिए सामने इसी तरह से हम साइड से भी नेफा पट्टी तैयार करेंगे। उसके लिए हमें साइड से इसकी कटिंग कर लेनी है और यहाँ पे भी हमें पौन इंच पे सिलाई करते हुए यहाँ पे भी सेम नेफा पट्टी की तरह ही हमें तैयार करना है। बेल्ट कटिंग करते समय इसमें हमें आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि साइड जेब में सिलाई करने में हमारा एक इंच का कपड़ा वेस्ट होता है, इसलिए हमें आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है। चार फोल्डिंग में कपड़ा लेंगे और आधा इंच कपड़ा बढ़ाएंगे तो हमें दो इंच सिलाई के लिए कपड़ा आसानी से मिल जाएगा, इसलिए हम आधा इंच बढ़ाएंगे क्योंकि बेल्ट की घड़ी हम चार डबल में कटिंग करते हैं। नेफा पट्टी कंप्लीट तैयार होने के बाद जहाँ पे हमें इलास्टिक डालना है वो नेफे की पट्टी हम फोल्ड कर लेंगे डेढ़ इंच के फासले पे। पूरे बेल्ट को हमें राउंड करते हुए पूरी नेफा पट्टी तैयार कर लेनी है।
नेफा फोल्डिंग होने के बाद सलवार के ऊपर हमने प्लेट्स पहले से ही लगा के रख लिए हैं। सलवार के ऊपर बेल्ट किस तरह से अटैच करना है वो देखेंगे। आपको अगर सलवार के प्लेट्स लेनी नहीं आती तो अगली वीडियो में हम सलवार के प्लेट्स लेते हुए बेल्ट किस तरह से अटैच करते हुए देखेंगे। अभी हम ये देखिए दोनों हमारा बेल्ट तैयार हो गया है। अब सलवार के ऊपर हम ये बेल्ट को अटैच कर लेंगे। पूरा राउंड करते हुए हमें ये बेल्ट सलवार को अटैच कर लेना है। आधे इंच पे स्टिच करेंगे। आधे इंच पे स्टिच करते हुए हमारा बेल्ट हमने पूरा कंप्लीट तैयार कर लिया है। अब इसे हम पाव इंच पे पूरे गोल घेरे को सिलाई लगा लेंगे। पाव इंच के फासले पे हमें पूरे राउंड को स्टिच कर लेना है। बेल्ट हमारा पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब इसे हम साइड जेब लगाने का तरीका देखेंगे। पहले हम पॉकेट को तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से फोल्ड करेंगे। साढ़े सात इंच लंबाई में हमें ये डबल कपड़े की फोल्डिंग करनी है और छः इंच कपड़ा हमें एक्स्ट्रा लेना है। आधा इंच पे हम बराबर कॉर्नर पे स्टिच करेंगे। स्टिचिंग होने के बाद यहाँ पे हम इसे सात इंच पे इस तरह से फोल्ड करेंगे और दोनों साइड पे हमें आधे इंच पे स्टिच लगा लेनी है। डबल स्टिच करेंगे। इसी तरह से हम दूसरे साइड पे भी सिलाई लगा लेंगे। पॉकेट के लिए हमें पूरे बीस इंच लंबाई में और सात इंच चौड़ाई में कपड़ा लेना है। ये देखिए, हमारा पॉकेट पूरी तरह से कंप्लीट तैयार हो गया है। अब इसे हम बराबर रखेंगे। ये देखिए, इधर से भी हमें स्टिच कर लेनी है दोनों साइड से, ताकि बेल्ट अटैच करते समय हमें परेशानी ना हो फोल्डिंग की, इसलिए हम पहले से ही इसे स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड हमें स्टिच कर लेनी है। बहुत ही आसान तरीके से हम ये बेल्ट लगाना सीखेंगे। ये देखिए, ये हमारा पॉकेट तैयार हो गया है। अब इसके सेंटर में हमें डॉट लगा लेना है और जहाँ पे हमने नेफा पट्टी तैयार की है, ये देखिए, ये नेफा पट्टी हमारे सामने की है और साइड से जो हमारी नेफा पट्टी तैयार है वहाँ पे हमें ये साइड पॉकेट अटैच करना है। यहाँ पे जो हमारा साइड पॉकेट का हमने नेफा पट्टी तैयार की है वहाँ पे बराबर सेंटर में हमें ये बेल्ट को रखना है। इस तरह से रख कर देखेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हमें ये पॉकेट को यहाँ पे तैयार करना है। जहाँ पे हमारी नेफा पट्टी तैयार है वहाँ पे बराबर सेंटर में इस तरह से रखेंगे और इस तरह से रखते हुए हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है।
बराबर इक्वल तरीके से रखेंगे। और ये देखिए कॉर्नर पे स्टिच करते हुए हमने जिसे आधे इंच पे फोल्ड किया था उसी स्टिच को हम यहाँ पे रखेंगे और इसे सिलाई लगाते हुए अटैच कर लेंगे। स्टिच करना हो गई है। अब हमारा जो पॉकेट का ऊपर का हिस्सा है बराबर इस तरह से रखेंगे। ऊपर से आधा इंच फोल्ड करेंगे, नेफा पट नेफा फोल्डिंग के लेवल में करेंगे और चारों साइड पे स्टिच लगा लेंगे। कॉर्नर पे स्टिच लगाते हुए यहाँ पे हमें साइड पॉकेट को अटैच कर लेना है। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल तरीके से हमने ये साइड पॉकेट को अटैच किया है। आपको अगर ये साइड पॉकेट लगाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। अगले वीडियो में हम प्लेट्स किस तरह से लेते हैं और बेल्ट किस तरह से अटैच करते हैं वो देखेंगे। ये देखिए, जहाँ पे हमने स्टिच करते हुए नेफा पट्टी को तैयार किया था, खीसे को पीछे से पीछे की तरफ खींचेंगे और जो नेफा पट्टी तैयार की थी हमें इसका सिर्फ एक टाका तोड़ना है। एक टाका खोलते ही हमें ये धागा यहाँ पे मिल जाएगा। इसे हल्का सा खींचते हुए हमें ये पूरा ओपन कर देना है इस तरह से। और ये देखिए हमारा खीसा साइड पॉकेट हमने पूरी तरह से तैयार कर लिया है और बहुत ही इजी सिंपल तरीके से। आपको अगर ये पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ।
सामने बैठी हूँ तो सामने।